अगर गाईस में आपके सामने इस नुट वूट पर लिख दूँ 8 plus 8 is equal to 91 क्या दोस्तो आप इस सवाल को solve कर सकते हैं ना किसी नंबर को मिठाए और ना किसी नंबर को add किये is equal to 91 answer आना चाहिए क्या दोस्तो आप इस logical question का answer दे सकते हैं अगर नहीं जानते हैं तो गाईस इस व लोजिकल कोस्तन का अंसर में आपको देने वालां कि कैसे 91 आया और कैसे आप 8 8 is equal to 91 को solve कर सकते हो यह आप बहुत ही लोजिकल सवार मान सकते हैं क्योंकि दोस्तों इस सवाल को solve बहुत कम लोगों तो गास इस सिंपल की सवाल को सॉल्व करने के लिए आपके सामने गास रखिए नोटवोक और गास यह पेंट ठीक है तो चलिए गास मैं आपके सामने लिखता हूँ 8 ठीक है प्लस 8 इस गल टू 91 तो गास देखो आपके सामने गास मैं लिख दिया यह प्लस 8 इसगल टू 91 और वैसे गास इसे गास इसे पलट देंगे ठीक है आप गास क्या हुगा 8 प्लस 8 कितना हुआ 60 यानि गास कितना सिंपल सवाल है आपने बहुत सारा दिमाग लगाया होगा लेकिन आपने सॉल्व नहीं कर पाया हुआ लेकिन आप notebook को पलट दीजिए या फिर कहीं और आपने लिखा हो तो गास उसको ऐसे पलट दीजिए पहले गास मैंने ऐसे रखा था ठीक है अब गास देखो मैंने पलट दिया तो गास कितना simple सवाल है ठीक गास हाली solve हो गया तो रंती solve हो गया 2 second का समय लगा होगा 8 plus 8 60 ठीक है ना मैंने किसी नम्मर को मिटाया और ना किसी नम्मर को add किया बैसे ही गास मैंने solve कर दिया है और इसी प्रकार की logical experiment आगे हो देखने के लिए आप माँ चैनल सब्सक्राइब रूपर करें जिससे हमारी सबी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके चली गास मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में एक और ने टॉपक के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत